Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, gents sweater, girls sweater, baby sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालना है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। अब इन्हीं दो फंदों का प्रोसेस हम आगे रिपीट करेंगे। धागा अपनी ही साइड रहेगा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बुने, एक फंदा उल्टा बुनेंगे और लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। पूरे पैटर्न में हम रॉन्ग साइड से यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए जो पहला फंदा है इसको हम बिना बुने उतारेंगे। अब जो नेक्स्ट फंदा है इसको हम बुन के उतारेंगे। इस तरीके से धागा अपनी ही साइड रहेगा और इन्हीं दो फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट होगा। नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे और नेक्स्ट वाला फंदा बुन के उतारेंगे। अब देखिए एक फंदा हमने बिना बुने उतारना है, एक फंदा बुन के, एक फंदा बिना बुने, एक फंदा बुन के, एक फंदा बिना बुने, एक फंदा बुन के उतारेंगे। अब देखिए जो ये वाला फंदा है नेक्स्ट, इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। धागा पीछे करेंगे और लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
पूरे पैटर्न में हम बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.